तो बच्चों पिछले लेक्चर में हमने conjugation पाई और पाई में बताया था। उसमें केस 1 मैंने आपको बताया था, if there is a En difference between pi bonded atom, then pi is always migrated towards more electronegative atom.
More electron.
और ये मैंने एग्जाम्पल दिए थे आपको और मैंने कहा था आप लोग सॉल्व करना। तो चलो भाई बताओ, ये 1 2 3 4, हाँ क्रिश बोलो, इसमें conjugation के लिए कौन सा सिग्मा रिस्पॉन्सिबल है? तो ऑब्वियसली पाई एक सिग्मा पाई, तो कोई बीच वाला ही है ना, ठीक है ना। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है कि नहीं बोलो? यस, ये sp2 है, ये sp2 है और ये क्या है बोलो?
Yes.
ये sp है। तो आप बोलो किधर से किधर कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है? क्रिश बोलो जल्दी से, which is more electronegative? sp ना। तो फिर पाई क्या होगा?
SP, yes sir.
sp2 से sp की तरफ। पाई को कहां लेके जाना है? जो
SP जो negative हो।
सिग्मा conjugation के लिए रिस्पॉन्सिबल है, मतलब ये बीच वाला सिग्मा 2 3। तो अब बोलो इस CS, तुम मुझे लग रहा है तुम समझ नहीं रहे हो क्या क्रिस?
मैं कंफ्यूज हो गया सर,
मुझे ऐसा डाउट लग रहा है,
कंफ्यूज हो गया था सर।
क्या है, कैसे, मतलब क्या दिक्कत कहां पे आ रही है? CH double bond, ये क्या बनेगा? CH double bond C double bond CH और ये माइनस। कहां पे डाउट आ रहा है क्रिस बोलो ना तुम इसमें। भाई पाई और पाई के बीच में सिग्मा है तो वही conjugation है। अब पाई को किधर से किधर माइग्रेट करना है? From less to more electronegative. अब पाई को ले कहां पे जाना है?
हाँ sir.
जो पाई को तुम मूव करोगे, ये मार्कर पाई है भाई, इस पाई को ले किधर कहां पे जाना है? बीच में जो एक सिग्मा है, जिस सिग्मा से दोनों पाई सेपरेटेड हुए हैं, जो conjugation मेंटेन हुआ है उसको। अब बोलो इसमें निशिका के ये बनाया है कि नहीं बोलो?
Yes sir.
2 3 4, चलो बोलो अब।
सर इसमें CH2 से 5 बॉन्ड बनेगा 2 और 3 के बीच।
हाँ 2 3 के बीच में, और 3 और 4 वाला पाई कहां पे? नाइट्रोजन पे।
Yes sir.
From less electronegative to more electronegative, और ये बन जाएगा CH2 plus CH double bond C double bond N और ये माइनस, बस। अब चलो इसमें बनाना आपको, चलो बोलते जाओ फटाफट बोलते जाना। चलो conjugation देखो भाई, ये रिंग वाला पाई CN के साथ conjugation मेंटेन कर रहा है।
Yes sir.
Krrish बोलो बेटा,
Yes sir.
यही आना चाहिए, it's very important. अब बोलो पाई एक सिग्मा पाई conjugation है,
Yes sir.
देखो पाई एक सिग्मा पाई, तो फिर इस पाई को मैं किधर ले जाऊं बोलो?
रिंग से बाहर क्यों ले जा रहा हूं? क्योंकि रिंग में तो sp2 carbon है, बाहर क्या है बोलो?
SP.
Nitrogen है।
Yes.
sp carbon तो है ही है, नाइट्रोजन भी है, Nitrogen more electronegative होता है।
Yes sir.
और फिर ये जो बन जाएगा आपका double bond C double bond N और यहाँ पे माइनस। ऑर्थो पोजीशन पे कैसा चार्ज आएगा बोलो?
Positive.
Ortho position मतलब क्रिश, जो भी बेंजीन पे तुमने ग्रुप जोड़ा है 60 डिग्री वाले ऑर्थो होते हैं, 120 वाले मेटा और 180 वाले पैरा।
हाँ सर।
मैं बार बार बोल रहा हूं ये। अब फर्दर देखो conjugation, देखो है पॉजिटिव एक सिग्मा पाई, पाई और पॉजिटिव में conjugation हो तो किधर माइग्रेट किया जाए? पाई और पॉजिटिव में, तो पाई को किधर ले जाना है? पॉजिटिव की तरफ।
पॉजिटिव के बीच में। हाँ सर।
पाई को निष्का बोलो, पाई को Positive की तरफ, ठीक है ना।
Positive.
और ये double bond C double bond N और ये माइनस, यहां पे प्लस आ गया। अब बोलो पाई के साथ conjugation फिर से है, देखो ये पाई एक सिग्मा पॉजिटिव, तो इस पाई को मैं किधर ले जाऊं? पॉजिटिव की तरफ। और अब फिर ये कहां पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा? नेक्स्ट वाले ऑर्थो पे ना, ये जो इधर साइड में ऑर्थो पे, ये C double bond N। अब बोलो ये जो CN है ना, CN मतलब साइनाइड, ये साइनाइड तुम रिंग से अटैच कर रहे हो तो रेजोनेंस के थ्रू ये इलेक्ट्रॉन रिंग से विड्रॉ कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन रिंग को डोनेट कर रहा है? बताओ मुझे क्रिश,
Sir donate.
Donate.
ये ध्यान से सुनना, फिर मैं किसके बारे में पूछ रहा हूं बेटा, ध्यान सुनिएगा। मैं कह रहा हूं, मेरा कहना क्या है देखो आप, मेरा कहना ये है कि ये जो साइनाइड है ना बेटा,
हाँ सर।
ये इसके बारे में ये दुष्ट के बारे में कह रहा हूं, CN, ये CN benzene ring से जब अटैच हुआ है तो आप देखो ये साइनाइड रिंग को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है थ्रू रेजोनेंस की इलेक्ट्रॉन खींच रहा है। जरा देख लो ध्यान से किधर मूव कर रहा है, CN का इलेक्ट्रॉन रिंग की तरफ मूव कर रहा है या ये रिंग वाले इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है?
सर डोनेट।
देखो तुम
सर ये रिंग वाले इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच गया।
निशिका बोलो, ये रिंग वाले इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, अपनी तरफ खींच रहा है या अपना इलेक्ट्रॉन रिंग को दे रहा है?
Yes
बताओ।
सर, इलेक्ट्रॉन ले रहा है।
हाँ, तो इसका मतलब दुष्ट ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करना inductiveeffect से माइनस आई कहते हैं, Electron donate करना inductiveeffect से प्लस आई कहते हैं, और रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन खींचना विड्रॉ करना माइनस are effect.
Yes sir.
Resonance से इलेक्ट्रॉन क्या करना, डोनेट करना प्लस are effect. नहीं समझे?
Yes sir.
जैसे माइनस आई प्लस आई नहीं पढ़ा था, माइनस है प्लस नहीं बताया था दुष्टों, माइनस मतलब घटाना, प्लस मतलब क्या करना, जोड़ना।
हाँ हाँ, plus. Yes sir.
तो अब ये क्या कर रहा है, साइनाइड क्या कर रहा है, इस रिंग से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है कि नहीं? तो मैं कहूंगा कि ये कैसा इफेक्ट शो कर रहा है, माइनस are, या फिर इसी को माइनस are ना बोल के क्या बोलते हैं बोलो, माइनस एम। क्या बोलते हैं, माइनस are effect या फिर माइनस एम। रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ये क्या कर रहा है, देखो ऑर्थो पे कैसा चार्ज क्रिएट किया, कैसा charge create, positive.
Positive.
Para पे भी कैसा चार्ज क्रिएट किया,
पॉजिटिव.
ऑर्थो पे पॉजिटिव। ये पॉजिटिव क्रिएट करने का क्या मतलब है? Positive means electron density decrease हुआ कि इंक्रीज हुआ?
डिक्रीज.
हाँ डिक्रीज हुआ। डिक्रीज हुआ मतलब घटाना, घटाया ना तुमने इलेक्ट्रॉन। तो अगर तुम साइनाइड हो तो मतलब CN हो तुम, तो मैं कहूं तुम CN, तुमने बेंजीन रिंग पे जुड़ के क्या किया, रेजोनेंस से क्या किया तुमने, रिंग को इलेक्ट्रॉन दिया कि तुमने इलेक्ट्रॉन खींच लिया?
हाँ सर, खींच लिया।
तो मैं कहूंगा तुम माइनस are किया। रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन खींचना मतलब माइनस are करना, you are minus R group. नहीं समझे
Sir समझ गया।
हाँ
निशिका बोलो?
Yes sir.
और ये कब होगा वो भी मैं अभी सब लिखवा दूं। अभी ये बात तो क्लियर है, कैसे बनाया गया है बताओ, ये चीज बनाना आना चाहिए आपको।
Yes sir.
पाई को मूव करेंगे इधर सिग्मा वाले के पास, फिर वो वाला पाई इधर, जैसे इसमें है ये बनाना अभी आपको। एक और फटाक से बनाओ ये लास्ट वाला। चलो क्रिश बोलो बेटा, यहां तक बना दिए कि थर्ड तक बता दो, conjugation कंप्लीट कर दूंगा आज, एक conjugation और रहता है बस, इसका केस 2 और एक लास्ट conjugation. इसका बोलो कैसे बनाओगे बोलो, कितना आसान है ना, दिख रहा है ना सबको? चलो बोलो अब conjugation बोलो है कि नहीं। ये नाइट्रो ग्रुप, इसको बोलते हैं नाइट्रो ग्रुप NO2। ये नाइट्रो ग्रुप इस पाई के साथ देखो conjugation मेंटेन कर रहा है कि नहीं। देखो पाई एक सिग्मा पाई, क्रिश कॉन्जू है,
सर, एक सिग्मा एक पाई। यस सर, conjugation तो है।
अरे देखो ना पाई एक sigma pi,
Yes sir.
Yes sir है।
ठीक है। और ये जो पाई और पाई में conjugation है, मतलब ये पाई और पाई में, ये देखो मैं ऐसा कुछ कलर पे चेंज दिखा,
Yes.
अरे बोलो ना, हाँ पिंक बना दिया ना ये, बोलो ना यार, पाई एक सिग्मा पाई, ठीक है।
हाँ सर।
अब मुझे बताओ कि ये रिंग वाला पाई को बाहर की तरफ ले जाऊं या बाहर वाले पाई को रिंग की तरफ लेके आऊं, तो ये कैसे डिसाइड करोगे? मैंने अभी केस 1 बता, मैंने कहा कि अगर EN difference होगा तो बोलो less electronegative to more electronegative, तो इलेक्ट्रॉन किधर फ्लो होना चाहिए, nitrogen oxygen ज्यादा Electronegative है ना, तो रिंग वाला पाई किधर माइग्रेट करेगा,
Ring to nitrogen. Yes.
यस या नो?
हाँ सर।
Yes sir.
और फिर बोलो नाइट्रोजन पे कितने बॉन्ड बन गए, जल्दी गिनो, काउंट करो। गिनो मतलब जानते हो ना, काउंट करो।
सर 2 4 7 होंगे सर।
बॉन्ड भी नहीं गिन पा रहे क्या ये?
सर 5 5, हाँ।
एक मिनट रुको, तुम कैसे तुम 7 कैसे बोला?
5।
5 sir, 5, sorry sir.
1 1 2 3 4 5 हो सकता है क्या? ऐसा हो नहीं सकता। नाइट्रोजन कार्बन ये सभी 5 बॉन्ड नहीं बना सकते।
5
तो फिर इस पाई को मैं कहां पे शिफ्ट कर दूंगा? ऑक्सीजन पे। देखो जब तुम पाई का माइग्रेशन कर रहे हो बेटा तो यही तो हो रहा है, पाई को ले जा रहे हो उस सिग्मा के पास जो conjugation के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और जो नेक्स्ट पाई बॉन्ड है उसको निगेटिव चार्ज में क्रिएट कर दे रहे हो बस।
Yes.
तो अब इसमें बताओ क्या बने, बोलो ये। अब बोलो नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड बन गया? Double bond O minus. Nitrogen पे अभी भी कैसा चार्ज रहेगा? पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि अभी भी कितने बॉन्ड बने हुए हैं? बॉन्ड तो 4 हैं अभी भी, देखो
Yes sir.
Sir 4।
Nitrogen पे 4 बॉन्ड तो प्लस ही होगा। ऑर्थो पे कैसा चार्ज आएगा?
Positive.
Positive, क्योंकि तुमने क्या किया, रिंग से इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हो, रिंग को इलेक्ट्रॉन दे रहे हो या रिंग से इलेक्ट्रॉन विदड्रॉ कर रहे हो?
विड्रॉ करना।
विदड्रॉ कर रहे हो। फर्दर conjugation है कि नहीं? अब देखो क्रिश, पॉजिटिव एक सिग्मा पाई, चलो बोलो मेरे साथ, पॉजिटिव एक सिग्मा पाई।
हाँ सर। पॉजिटिव 1 सिग्मा पाई।
हाँ चलो, पाई और पॉजिटिव में conjugation है तो पाई को किधर माइग्रेट किया जाए?
पॉजिटिव के पास।
Yes very good. अब ये इधर माइग्रेट कर दिया पॉजिटिव के पास, मतलब पॉजिटिव के पास भी कहां ले जाऊं, जो सिग्मा कॉन्जू के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जैसे हम लोग हाइपर conjugation पूरा पढ़ लिया तो सब में कॉमन एक चीज मिला था हमने, सिग्मा बॉन्ड का घूमी घूमी। ऐसे ही पूरा conjugation पढ़ ले तो एक चीज हमको पता चलेगा, अच्छा जो भी माइग्रेशन हो रहा है to the sigma responsible for conjugation, मतलब वो एक सिग्मा के पास है ना। अब फर्दर बोलो, अब पॉजिटिव चार्ज कहां पे आएगा निष्का, बोलो जल्दी से। अब पॉजिटिव चार्ज कहां पे, जल्दी बोलो नहीं दांत तोड़ दे तुम्हें।
Sir para position.
हाँ पैरा पोजीशन पे, यस। और फर्दर बेटा देखो कौन जो है, पॉजिटिव एक सिग्मा पाई, फिर पाई को मैं किधर मूव करूं, पॉजिटिव की तरफ।
और
अब निष्का बोलो, क्या ये नाइट्रो ग्रुप जो NO2 है ना, NO2 group, ये क्या किया दुष्ट ने, ये रेजोनेंस के थ्रू रिंग को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है कि रिंग से इलेक्ट्रॉन विथड्रॉ कर रहा है?
सर ड्रॉ कर रहा है।
यस, इसका मतलब रिंग पे इलेक्ट्रॉन डिक्रीज कर रहा है। रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करना, that is minus. वो तो अभी नोट में एक लिखवा दूंगा मैं। अभी कैसे ड्रॉ करते हैं, डिलोकलाइजेशन कैसे शो करना पता चला आपको थोड़ा सा, ये नोट कीजिए, फिर मैं घर के लिए भी दे दूंगा दो बना के, आप ऐसा स्क्रीनशॉट भेजोगे मुझे, मतलब पिक भेजोगे, जिससे मैं देखूंगा तीर तुम कैसे बना रहे हो। ये बोलो, नोट कर लिया
Done sir.
Krrish बेटा? डन ही है क्रिश, बोलो डन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, फिर नोट कर लेना, जिससे कि मैं क्या करूंगा कि फिर ये केस 2 इसका बता के मैं conjugation तो कंप्लीट कर दूं एक बार।
यस सर। हाँ सर, ये स्क्रीनशॉट ले।
डन है?
Okay sir. हाँ sir.
डन डन, Okay बेटा।
Yes sir.
अब ये मैंने पाई और पाई में conjugation है, तो ये कौन सा केस बताया? केस 1 बताया, जिसमें क्या हो, ईएन डिफरेंस हो। ओके ना?
Yes.
बोलो मालक। अब मैं बता रहा हूं केस 2। केस 2 में आप लिखो, if there is a no EN difference, if no EN difference, no EN difference, then we have to migrate the pi bond. If there is a no EN difference, then we have to migrate the pi bond in the way. Then we, if there is a no EN difference, we have to migrate the pi bond in the way which produces more stable structure, which produces more stable structure, which produces more stable structure. तो तब हम कैसे माइग्रेट करेंगे?
Yes.
फिर हम, if there is a EN difference, we will decide, or it has been already decided. If there is a EN difference, then already decided है कि आपको मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ माइग्रेट करना पड़ेगा। लेकिन if there is a no EN difference, तो फिर हम डिसाइड करेंगे कि ऐसे माइग्रेट करें कि स्टेबल बने, उसको प्रीफर करेंगे। मैं जो कह रहा हूं पता चल रही कि बात नहीं? बोलो दुष्ट।
Yes sir.
Yes sir.
अब मैं देखो अब बताऊं, अभी और भी जब इसके यूजेस होंगे तो आप जानोगे ना, आप तो टेंशन ही नहीं है। बोर्ड का उधर कराएंगे जिससे कि टेंशन नहीं रहेगा, दोनों चीज सेपरेट रहेगी, इसमें अच्छे से पढ़ेंगे। क्योंकि जहां पे भी आप स्किप करके पढ़ाओगे या पढ़ोगे ना, फिर मैं वैसे बोल एनर्जी फिर नहीं आएगी, मजा नहीं, फिर वैसे नहीं आ पाता है, फिर लगता है कि कहीं ना कहीं बधा बधा सा फील करता आदमी। अब ये देख लो दुष्टुज, बच्चों बोलो, जो भी पाई बॉन्डेड एटम है, 1 number, 2 number, 3 number, 4 number, क्या इनके ईएन में कोई डिफरेंस नजर आ रहा है? सारे sp2 हैं, sp2, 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 sp2।
हाँ sir.
Pi bonded की बात कर रहा हूं क्रिश।
हाँ सर, पाई बॉन्ड।
अब ये मत कहना कि सर नहीं 5 नंबर वाला तो sp3 है, मैं 5 नंबर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पाई बॉन्डेड एटम की बात कर रहा हूं। If no EN difference between pi bonded atom, pi bonded atoms लो, ठीक है, then we have to migrate in the way which produces more stable structure, ठीक है। अब ऐसा करते हैं, चलो बोलो, conjugation है ये पाई एक सिग्मा पाई। अब एक बार तो हम कैसे माइग्रेट कर सकते हैं, 1 से 4 की तरफ, मतलब 1 2 वाले पाई को कहां पे ले जाऊं, 2 3। अब ये तो पक्का है ना पाई कहां पे जाएगा,
हाँ सर, 2 और 3 के बीच में।
हाँ दोनों पाई के बीच में जो सिग्मा है कॉन्जू के लिए रिस्पॉन्सिबल, तो अब ये तो पक्का हो जाएगा, वो तो कई बार बोल दिया जाएगा, अपने आप पता चल जाएगा तुम।
Yes sir.
अब मैं क्या कर रहा हूँ, स्ट्रक्चर 2 बना रहा हूँ दोस्त, एक स्ट्रक्चर तो ऐसे बना रहा हूँ। चलो अब इसमें माइग्रेशन करो, चलो भाई लेफ्ट टू राइट माइग्रेट करो। 1 2 वाले पाई को कहां पे ले जाऊं, 2 3, 3 4 वाले पाई को कहां ले जाऊं, 4 पे, नेगेटिव बना देते हो ना, तो एक बार ऐसे माइग्रेट कर रहा हूं, ये और ये, एक बार ऐसे माइग्रेट किया। क्रिश बोले इसमें डाउट है, बोल देना बेटा।
नहीं सर, कोई डाउट नहीं है।
हाँ मैं क्वेश्चन दे दूंगा, वो वाला तुम ड्रॉ करके दोगे ना, फिर गलती पता चलेगी, फिर अपने आप आ जाएगा, प्रैक्टिस से ही आएगा ये ना। ये CH minus और ये CH3। चलो एक स्ट्रक्चर बना दिया। अब चलो दूसरे बोलो। अब एक बार माइग्रेशन ऐसा करते हैं, किधर माइग्रेशन करना, 4 से 1 की तरफ चलो, मतलब 3 4 वाला पाई किधर ले जाऊं, 2 3 के बीच बोलो, और 1 2 वाला पाई कहां पे, 1 पे, बोलो क्या बनेगा, बोलो जल्दी से, सोच नहीं पाते क्या तुम लोग। अब ऐसा माइग्रेशन करो, ये पाई यहां पे 2 3 के बीच में, 1 2 वाला पाई 1 पे, तो ये हो गया CH double bond CH और CH plus. ये दोनों स्ट्रक्चर मैंने कैसे बनाया पता चला कि नहीं, पहले तो ये बता दो Krishna, बताओ।
Yes sir.
हाँ सर।
ये ऐसे नहीं तीर बनाए, ये इसके लिए ऐसे तीर बता, जब ऐसे बनाया तो फिर इसके लिए तीर उल्टा बनेगा ना, इसका जस्ट अपोजिट।
हाँ सर।
हाँ हे बच्चों, इन दोनों में कौन स्टेबल है? ऐसा नहीं कि दोनों दोनों स्ट्रक्चर बनेंगे, प्रेफरेबल कौन सा होगा तो तुम मुझे बताओ दोनों में।
Yes sir.
अच्छा, पॉजिटिव चार्ज को स्टेबल बनाने के लिए या डेफिशिएंट को स्टेबल बनाने के लिए डोनेटिंग फैक्टर होने चाहिए कि विथड्रॉइंग?
Withdraw.
Withdrawing.
फिर मैं देखो पॉजिटिव चार्ज कहीं भी हो या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी हो तो वहां पे क्या करना चाहिए हमें? जहां पे कमी हो वहां पे क्या करोगे दुष्ट?
आप देंगे सर और डोनेटिंग।
मैंने बताया ना तुम्हें, पॉजिटिव चार्ज और डेफिशिएंट सेंटर को स्टेबल बनाने के लिए कैसे ग्रुप होने चाहिए? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग फैक्टर और विड्रॉइंग।
Donate.
Donate.
Donating, जहां कम हो वहां डोनेट करना ना, और निगेटिव सेंटर हो मतलब इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर, तो वहां से स्टेबल बनाने के लिए कैसा फैक्टर होना चाहिए? विड्रॉइंग होना चाहिए, ठीक है ना। आप मुझे बताना, निगेटिव इसका अपोजिट कर दिया जाए तो जहां पे निगेटिव वहां पे डोनेटिंग लगा दूं। देखो निगेटिव CH3 का कैसे इफेक्ट होता है? प्लस आई, और ये प्लस है, पॉजिटिव चार्ज को स्टेबल बनाने के लिए कैसे चाहिए?
Yes sir.
प्लस आई। तो मुझे बताओ पॉजिटिव को के बगल में प्लस आई वाला है, कैसा अच्छा है कि बुरा है बताओ?
अच्छा है।
अच्छा है, डोनेट करने वाला है ना प्लस आई।
Yes sir.
हाँ, और ये निगेटिव के बगल में डोनेट कर रहा है दुष्ट, अच्छा है क्या ये?
नहीं सर, अच्छा नहीं है।
ये स्टेबल क्या अनस्टेबल?
अनस्टेबल।
Unstable.
Unstable, क्योंकि निगेटिव और चार्ज बढ़ जाएगा, एक टाइप का चार्ज और बढ़ेगा तो स्टेबल नहीं अनस्टेबल होगा। तो ये क्या हो गया? अनस्टेबल, और ये रिलेटिवली क्या होगा? स्टेबल। तो हम किसे प्रीफर करेंगे बोलो, पता चल गया आपको? यस या नो?
Yes sir.
हाँ, ये फटाक से नोट कीजिए, फिर लास्ट conjugation में बताता हूं।
सर
Excuse me sir.
Yes बेटा,
Sir time हो गया।
मेरी क्लास,
अरे एक बस मतलब 2 मिनट्स लगेगा बस,
Okay sir.
मेरी दूसरी क्लास।
2 मिनट्स तो conjugation कंप्लीट। 2 मिनट मतलब 2 minute, not more than 2 minute.
अच्छा Okay sir.
2 minute मतलब 2 मिनट्स। तो conjugation के फीचर्स बता दूंगा ना कल, समझे नहीं बेटा प्लीज एक मिनट। ये डन है क्या बोलो?
हाँ सर, ये डन है।
नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो ना फिर तुम ऐसा।
Done sir.
अब वैसे भी मैं सब अपलोड करते रहता हूँ, कोई कहीं से भी देख सकते हो, टॉपिक वाइज लेक्चर वाइज। अब देखो बेटा लास्ट conjugation अपना आ गया, कौन सा है? पॉजिटिव। एक मिनट तुम लोग बोलो जल्दी से। पॉजिटिव था, निगेटिव था, लोन पेयर था, फिर बिंदी था, फिर क्या था? पाई था, और ये सिक्स्थ है, A B C D E F। ऐसा ये सिक्स्थ वाला है ना, बोलो ना दोस्त,
हाँ सर।
Yes sir.
ये सिक्स्थ है, जान लेना तुम, ठीक है ना। पाई एक सिग्मा वेकेंट ऑर्बिटल। अब देखो तुरंत मैं बता रहा हूँ, कोई चक्कर ही नहीं। देखो ये देखो, हे बालक, अगर मैं कहूं कि इसमें conjugation है कि नहीं, देखना ये CH और ये लिख दिया मैंने BH2। अब तुम देखो बोरॉन पे 6 इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये यहां पे क्या है बोलो, वेकेंट 2p orbital है कि नहीं बताओ?
बोलो ठीक है ना। तो देखो पाई एक sigma vacant orbital, vacant orbital मतलब vacant orbital, not
Yes.
हाँ sir.
necessary p orbital की d orbital, it may be d orbital, वो भी बताता हूं, एक मिनट देखो। तो क्या होगा, किधर से किधर इलेक्ट्रॉन फ्लो करोगे निष्का बोलो, किधर से किधर इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा, From filled to vacant orbital. तो ये पाई को 100 है ऐसा शिफ्ट करो, और ये देखो तुम क्या बना दिया CH2 और ये क्या बेटा प्लस और CH double bond, अब B पे क्योंकि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया एक्सेप्ट करने वाला, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा।
Yes sir.
ऐसे ही अगर मैं लिख दूं यहाँ पे, देखना जरा, CH2 double bond CH और ये PS3 plus, आ देखो पाई एक सिग्मा इस फास्फोरस के पास क्या है, जो भी थर्ड पीरियड वाले होते हैं उनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। तो अभी क्या होगा, पाई एक सिग्मा वैकेंट डी ऑर्बिटल, इसके पास क्या है, बोलो दोनों लोग बोलो दोस्तों,
Vacant d orbital.
हाँ डी ऑर्बिटल। तो ऐसा फ्लो कर दो तो ये बन जाएगा CH2 plus और CH और ये क्या बेटा PS3। तो मैंने conjugation बता दिया आपको, बाकी नेक्स्ट हम लोग इसके बारे में और भी डिटेल और इससे इंपॉर्टेंट चीजें जानेंगे, ठीक है। तो नोट कर लीजिए या देख लीजिए आप लोग जैसा भी है, बोलो
Yes sir.
Note कर लिए बेटा।
Yes sir.
Yes sir.
तो आज के लिए बस इतना ही, ओके thank you, कल 2 o'clock मिलते हैं, इतना ही, okay thank you, bye bye.